दोस्तों, आप सब में से ही एक लोग ने मेरे से पूछा था जो मेरा डेली चैनल को वॉच करते हैं और वो कह रहे थे कि आपके सर चैनल से बहुत अच्छी जानकारी मिलती है और उन्होंने मेरे से एक छोटा सवाल किया था कि सर ये बताइए कि मैं अभी अपना घर में पेंट का काम कराने जा रहा हूँ, अभी तुरंत प्लास्टर हुआ है, तो प्लास्टर के बाद उसमें मैं कंफ्यूज हो गया हूँ। जैसे बहुत सारे पेंटर उनको ये कह रहे हैं कि आप एक काम करो, पहले उस पर व्हाइट सीमेंट होता है, व्हाइट सीमेंट का जो घोल होता है वो आप लगवा लो दो कोट, उसके बाद अब आप उस पर पुट्टी करवा लेना, फिर पुट्टी करवाने के बाद उस पर प्राइमर करवाना, प्राइमर करने के बाद आप उसमें प्लास्टिक पेंट होती है या जो भी पेंट करवाना है आप उस पर पेंट करवाना। तो क्या ये इतने सारे तरीका करना पड़ेगा, चार चार स्टेप होगा इसमें, इसमें सर टाइम भी ज़्यादा लगेगा, पैसे की आ, मुझे लग रहा है कि खर्चा जो होगा वो भी ज़्यादा हो जाएगा। उनका ये सवाल था। तो फिर मैं इसीलिए सोचा कि आप सबको भी ये जानकारी होनी चाहिए कि सही तरीका क्या है, किस तरीके से हमें दुकानदार जो पेंट पेंटर होते हैं या फिर जो दुकानदार होते हैं, अगर आप उनके पास जाएँ तो उनको भी तो माल बेचना है भाई, तो वो भी आपको तरह तरह के सवाल देंगे। पेंटर को भी अपना काम बढ़ाना है, जितना उसका कोट बढ़ेगा, जैसे कि ये चार जो कोट मैं बताया अलग अलग दो दो कोट करेगा तो आठ कोट हो गया, तो उसका भी पैसा बढ़ रहा है और आपका टाइम तो बर्बाद हो रहा है, साथ में पैसे की बर्बादी हो रही है। तो इसलिए आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि जब हम सबसे पहले अपने घर में नया प्लास्टर करा लेते हैं तो नया प्लास्टर करने के बाद ये चीज़ आपको ध्यान रखिए कि आठ से दस दिन तक उसको सबसे पहले आपको उसको जम कर उसमें तराई करनी है। तराई कहने का मतलब है कि पानी मारनी है दोनों टाइम। गर्मी का भी टाइम है दोस्तों, अगर आप पानी में कोताही करेंगे तो आपका प्लास्टर में क्रैक आने लगेगा, तो इसलिए आपको पानी का वहाँ पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। जब आपका दीवारें सूख जाए करीबन छः से सात सात दिन बाद, यानी आठवें से नौवें दिन, फिर आपको क्या करना है कि प्लास्टर को चेक करना है, कहीं पे उसमें क्रैक तो नहीं आ रहा है, कहीं पे उसमें गड्ढे वड्ढे तो नहीं है, ये सब चीज़ें देखना है कि बिल्कुल स्मूथ है कि नहीं। फिर आप पेंटर को वहाँ पे बुलाएंगे, पेंटर को बुलाने के बाद उनको आप सीधा बोलिए कि भाई इसमें आप एक काम करो, एक कोट व्हाइट सीमेंट जो है आप वो लगा दो, एक कोट। अब एक कोट जो आप लगाएंगे तो इसमें ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि अगर आप दो कोट लगाते तो आप थोड़ा सा उसको पतला घोल भी बनवा लेते व्हाइट सीमेंट का, तो कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन आप एक कोट लगवाएंगे तो थोड़ा सा मोटा ही उसमें पेस्ट बनवाएं, घोल बनवाएं और उससे पूरे दीवार पे एक कोट लगवा दीजिए। यानी कि ब्रश से ही बोलिए कि तुम मार दो। अब ब्रश से वो मार देगा तो उससे फ़ायदा क्या होगा, देखिए मैं बता रहा हूँ। देखिए ये व्हाइट सीमेंट है, सीमेंट का आप काम जानते हैं क्या होता है, आपकी दीवारों को मजबूती देना, आपके दीवारों को स्मूथ बनाना, जो भी उसमें पोर्स वगैरह हैं, छेद वगैरह होते हैं, छिद्र होते हैं जिससे कि पानी अंदर जा सकता है उसको वो भर देता है, क्रैक वगैरह होगा तो उसको भर देगा, गड्ढा वगैरह होगा तो उसको भर देगा। यानी कि आपके प्लास्टर तो फिनिश था ही, स्मूथ चिकना तो था ही, उसके ऊपर से और चिकनापन ला देगा आपका व्हाइट सीमेंट। यानी सिर्फ एक कोट करना है, दो कोट में बिल्कुल नहीं जाए। यहाँ पे देखिए मैं जो प्रोसेस बता रहा हूँ, जो स्टेप बता रहा हूँ, इससे आपका पैसा भी बचेगा और साथ में आपका जो काम है, काम का क्वालिटी भी अच्छा होगा, आपका पेंट का भी खपत हो, कम होगा।
तो हमने एक कोट मार दिया। उसके बाद उसको आपको करना क्या है कि दोस्तों पहला कोट जब व्हाइट सीमेंट का लगाने से पहले आपको पेंटर को बोलिए कि जो पतरा यानी जो पत्ती वगैरह होता है जिससे वो पुट्टी वगैरह लगाते हैं, उससे वो आपके प्लास्टर को पूरी सफाई कर ले, यानी जो उस पर कड़ वगैरह होते हैं, छोटे छोटे बालू वगैरह लगाते हैं, वो पूरा उसको पहले साफ़ कर ले, एक बार उस पर पतरा मार ले, कील वगैरह हैं तो वो सब हटा ले, फिर आपको व्हाइट सीमेंट लगा देनी है। उसके बाद आपको कहनी क्या है उससे कि भाई अब उस पर तुम पुट्टी लगा दो। पहला कोट आपको पुट्टी लगानी है उस पर। पहला कोट पुट्टी जो लगेगी दोस्तों वो आपको जब व्हाइट सीमेंट मार देंगे तो कभी भी आप जब नॉर्मल प्लास्टर जो होता है डायरेक्ट प्लास्टर पे आप पहला कोट पुट्टी मारते हैं तो उसकी जो मोटाई होती है वो ज़्यादा मोटा उस पर लग जाता है, करीबन आपका तीन एम एम तक पुट्टी चढ़ सकती है, तीन से चार एम एम तक। और वहीं व्हाइट सीमेंट मारने के बाद जो पुट्टी होगा पहला कोट में वो आपका ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ से दो एम एम चढ़ेगा। तो एक तो वहाँ पे पुट्टी की बचत होती है, आपका जहाँ जहाँ डबल पुट्टी लग रही थी वहाँ पे यह कम हो गया, ठीक है। पहला कोट पुट्टी वहाँ पे लगवा दीजिए, पूरी दीवार में लग गई। उसके बाद उसको छोड़ दीजिए सूखने के लिए। फिर उस पर हल्का हल्का क्या कीजिए, उनको बोलिए कि घिसाई कर दो, हल्का हल्का घिसाई हो गया। फिर दूसरा कोट पुट्टी आप लगवाएंगे तो और पतला आपका पुट्टी लगने वाला है, वहाँ पे एक से डेढ़ एम एम का थिकनेस का ही पुट्टी वहाँ पे फिर लगेगा। अब दो एक कोट आपने क्या किया, व्हाइट सीमेंट किया, दो कोट पुट्टी किया, फिर आपका अब दीवार हो गया बिल्कुल स्मूथ। अब जब दूसरा कोट पुट्टी लग जाए तो उस पर आप जो पतला वाला रेकमाल होता है दो सौ दो या फिर एक सौ अस्सी नंबर सैंड पेपर जिसे हम बोलते हैं, उससे आप पूरा उसको रगड़वा दीजिए। रगड़वाने के बाद अब यहाँ पे आ जाता है मेन चीज़। अब आपको घर में करना क्या है, किस टाइप का पेंट करना है, वो चीज़ हमें पता होना चाहिए। बहुत लोग रॉयल करवाते हैं या अलग-अलग टेक्सचर पेंट होता है वो करवाते हैं, जिससे बहुत ही शानदार और अलग शाइनिंग आती है। और लोग जैसे कि बहुत शौकीन है, तो अगर उस तरीके का महंगा पेंट करवाने जा रहे हैं, प्लास्टिक पेंट करवाने जा रहे हैं जिससे शाइनिंग चाहिए ज़्यादा, ऑफिस से जो वगैरह आपका हो गया या आपका छोटा मोटा शॉप्स वगैरह हो गया, हॉस्पिटल्स हो, मतलब जो भी है, तो वहाँ पे आप अगर इस चीज़ के लिए कर रहे हैं तो आपको फिर दो कोट पुट्टी के बाद वहाँ पे आपको प्राइमर दो कोट लगवानी बहुत ज़रूरी है। सिंगल कोट भी आप प्राइमर वहाँ पे लगवा सकते हैं। सिंगल कोट प्राइमर लगाने से ये हो गया कि जो पुट्टी के ऊपर आप प्राइमर लगा देंगे ना, तो वो क्या है कि पूरा आपका जो पुट्टी के ऊपर एक फिनिश ला देता है, उस पर साइन करने वाला एक फिनिश आ जाती है। अब उसके ऊपर होगा क्या कि जब रॉयल या कोई भी प्लास्टिक पेंट आप लगाते हैं तो पेंट अलग ही उस पर शाइनिंग आती है, अलग शाइन करती है। और दूसरी बात कि पुट्टी में जो पेंट ऑब्जर्व करने का जो क्षमता होता है, पेंट को सोखने का, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। जहाँ पे आपका पाँच लीटर पेंट लगना था, वहाँ पे अब आपका तीन, साढ़े तीन से चार लीटर में काम हो जाता है। तो इस तरीके से भी वहाँ पे बचत होती है। वहीं नॉर्मली आपका अपने कमरों में कर, पेंट कराने जा रहे हैं तो जैसे मैं बताया, एक कोट व्हाइट सीमेंट, दो कोट पुट्टी, उसके बाद आपको प्राइमर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ना ही एक कोट करना है, ना ही दो कोट करना है, पुट्टी को अच्छे से घिस देना है। उसके ऊपर से जो ओ बी डी डिस्टेम्पर पेंट होता है वो आप यूज कर लीजिए, कितने, दो कोट में।
पहला कोट आपको मारना है, उसके बाद उसको छोड़ देना है सूखने के लिए, फिर चेक करना है कि सही आ रहा है कि नहीं। हल्के फुल्के अगर पुट्टी के निशान या पेंट का निशान आ रहा है तो उसको घिस देना है, फिर उसके बाद दूसरा कोट उस पर पेंट चढ़ा देना है। तो आप ये कैसे कर सकते हैं, ओबीडी पेंट जो डिस्टेम्पर पेंट होता है वो उसके लिए कर सकते हैं। जो ट्रैक्टर इमल्सन, इमल्सन जो पेंट वगैरह होता है हम अपने घर के अंदर के लिए इस्तेमाल करते हैं, घर के अंदर, उसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब वहीं घर के बाहर आउटर साइड में आपको पेंट करना है तो आपको करना क्या है कि पहले व्हाइट सीमेंट का घोल एक मार लीजिए, फिर दो कोट पुट्टी मार लीजिए और वहाँ ऊपर आप एक कोट प्राइमर ज़रूर लगा दीजिए। प्राइमर लगाने के बाद आप जो वेदर सील्ड पेंट होता है बर्जर का, माने कि waterproof paint जो होता है, जैसे कि एशियन में एपेक्स हो गया, बर्जर में वेदर सील्ड हो गया, डुलक्स में, तो इस तरीके से अलग-अलग कंपनियों में बाहर के लिए अलग पेंट आता है, तो उस तरीके का पेंट आपको इस्तेमाल करना है। एस, एस की बाल, बाल्टी आ जाती है, तो इस तरीके से वेदर प्रूफ यानी वाटर प्रूफ जो पेंट होता है वही आपको लगानी है। उससे क्या है कि पानी अंदर पिनिट्रेट नहीं होता है, नहीं जाता है, तो आपकी दीवारें ख़राब नहीं होती है, घर में सीलन नहीं आती है, पेंट पपड़ी बन के नहीं निकलती है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। ये सिंपल स्टेप आपको करने से आपका वहाँ पे बचत भी होगी, पेंट काफ़ी लंबा टाइम तक चलेगा, उसमें शाइनिंग अच्छी बरकरार रहेगी और आपका काम भी जल्दी हो जाएगा। अब बहुत लोग इसमें नॉर्मली करते क्या हैं कि डायरेक्ट प्लास्टर के ऊपर पुट्टी चढ़ाते हैं दो कोट में और पेंट मार देते हैं। देखिए उस तरीके का भी आप काम कर सकते हैं। प्लास्टर बिल्कुल अगर आपका स्मूथ है, सही है, नया प्लास्टर है, तो मैं तो ये भी कहता हूँ कि अगर डायरेक्ट उस पर आप पुट्टी मारेंगे तो पुट्टी का मजबूती यानी कि जो बॉन्डिंग बनता है प्लास्टर के साथ, जो मजबूती बनती है वो बहुत ही मजबूत हो हो जाती है। तो ये भी तरीका सही है। आपका बजट कम है तो डायरेक्ट आप क्या करते हैं कि दो कोट उस पर पुट्टी चढ़ाइए, फिर उसका घिसाई कीजिए और उस पर आप पेंट लगा दीजिए। नॉर्मल पेंट की मैं बात कर रहा हूँ, अगर नॉर्मल आप कर रहे हैं तो जैसे कि डिस्टेम्पर वगैरह, ओबीडी जिसे हम बोलते हैं, या इमल्सन अपने घर में। ज़्यादा हाई फाई पेंट कर रहे हैं, ज़्यादा शाइनिंग चाहिए, ज़्यादा लंबा टाइम तक रखना चाहते हैं, महंगा लग्जरियस पेंट कर रहे हैं, लग्जरी पेंट, तो फिर आपको करना क्या है कि आपको पुट्टी के ऊपर प्राइमर लगाना है, प्राइमर के ऊपर तब आपको दो कोट पेंट करना है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा तो आपका बहुत यहाँ पे पेंट लंबा चलने वाला है और पैसे की ज़रूर बचत होगी।